हेलो दोस्तों, welcome back again. तो एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आज के इस सेशन में। अभी सेशन समाप्त हुआ ही था और फिर से हम वापस से आपके साथ जुड़ चुके हैं। तो वापस से कोडिंग डिकोडिंग, और अब हम शुरू करेंगे इसका पार्ट थर्ड, जो कि होगा इसका लास्ट पार्ट, और ये चैप्टर होगा इसी के साथ समाप्त। तो कोडिंग डिकोडिंग पार्ट थर्ड अब हम डिस्कस करेंगे। जल्दी से आप सभी लोग भी एक बार जुड़ जाओ। चाय वाय पीने जो गए थे वो चाय पी करके वापस आ चुके होंगे, है ना। और चाय पीने जाना था, चाय का ठेला नहीं लगाने जाना था। तो जल्दी से आ जाओ वापस से कोडिंग डिकोडिंग का पार्ट टू। अभी हमने लास्ट क्लास में डिस्कस किया था, बहुत सारे टाइप इसमें हमने देखे, खास करके हमने देखा कि प्लेस वैल्यू पर आधारित क्वेश्चन कैसे आते हैं। प्लेस वैल्यू पर आधारित और नकल वाले प्रश्नों को भी हमने लास्ट पार्ट में अभी जस्ट देखा ही था। ठीक है, अब हम देखेंगे आज के कोडिंग डिकोडिंग पार्ट थर्ड में। सो इसमें थोड़ा सा अच्छा है, आ, ये वाले क्वेश्चंस करने में आपको भी मजा आएगा। कोडिंग डिकोडिंग पार्ट थर्ड, और इसके क्वेश्चंस को करने में आपको भी थोड़ा सा अच्छा लगेगा। सबसे पहले हम बात करेंगे चाइनीज कोडिंग की। सर ये चाइनीज कोडिंग क्या होती है, हमने तो पहली बार सुनी है, है ना। बहुत सारे स्टूडेंट होंगे जिन्होंने चाइनीज कोडिंग को, शब्द को ही पहली बार सुने होंगे। ठीक है, कोई बात नहीं है, अभी हम सब सिखा देंगे, क्यों टेंशन लेनी। अरे यार कहाँ गया। चलिए, तो यहां तक हो चुका था। बात आती है सर चाइनीज कोडिंग डिकोडिंग, ये क्या होती है सर? चाइना जाना पड़ेगा इसके लिए? नहीं ना, यहीं सीखेंगे। चाइनीज के लिए या इसको डायफ्राम कोडिंग डिकोडिंग भी कहा जाता है। इसको डायफ्राम डायफ्राम कोडिंग के नाम से भी जानते हैं। होता क्या है इसमें कि जैसे मैं यहाँ पर लिख दूं who are you, या मैं लिख दूं how are you, मैं लिख दूं how are you. अब तुमको तो हिंदी समझ नहीं आ रही, अंग्रेजी समझ नहीं आ रही, तुमको आती है चाइनीज समझ में, है ना। तो तुमने ट्रांसलेट करवाया किसी से, उसने कहा टी में जे, उसने कहा टी में जे, तुमने कहा ठीक है। अब मैंने, तुमने जवाब दिया I am fine, तुमने जवाब दिया I am fine, तो आंसर आया मान लीजिए सेके ते, सेके ने, ठीक है। फिर मान लीजिए उधर से आ गया who are you. अब देखिए यहां पर दो शब्द रिपीट हो रहे हैं पहले वाले से, कह रहा है who are you, है ना। अब मान लीजिए इसने कहा जे में जे और जे रे और मे, ठीक है, इस तरह से who are you, तो ये कहता है आर, है ना, यू एम यू नो, मान लीजिए ऐसे बोल दिया इसने, एम यू नो, ठीक है। सो यहाँ पर बोल दिया इसने के और यहाँ पर बोल दिया इसने यू, सब जगह रिपीट हो रहा है, मान लीजिए जे, और नो का बोल दिया इसने, मान लीजिए सो नो का बोल दिया इसने जे, ठीक है। इस तरह से मान लीजिए कोड वर्ड्स में चीजें दे दी गई, ठीक है। इस तरह से कोड वर्ड्स में चीजें दे दी गई। हुआ how are you that T में J, I am fine is second A, who are you is J रे में, और M you know is K J से, है ना। इस तरह से मान लीजिए इस तरह से चीजें जो है वो दे दी गई। तो ये चाइनीज कोडिंग डिकोडिंग है, जब आप रॉ वगैरह में जाओगे तो आपको बहुत ज़रूरत पड़ेगी, है ना। तो भारत की आंतरिक सुरक्षा के लिए इन सभी चीज़ों की आपको अति आवश्यक आवश्यकता पड़ सकती है, हम दरकिनार नहीं करेंगे। अब आप इसमें इंडिविजुअल कोड निकालेंगे कि किसका कोड क्या होता है। अब आप इसमें कोड ढूंढेंगे कि किसका कोड क्या है, मतलब इसको क्या करेंगे आप, डिकोड करेंगे। अब आप इसको क्या करेंगे, डिकोड करेंगे। अब इसको डिकोड करने के लिए आपको इसमें सबसे पहले मोस्ट कॉमन वर्ड चाहिए। क्या चाहिए? मोस्ट कॉमन, जो सबसे ज्यादा बार कॉमन आया हो, आप उसको ढूंढो। जैसे अगर मैं यहाँ पर ढूंढूं तो भाई मुझे सबसे ज्यादा बार जो कॉमन दिख रहा है वो यू दिख रहा है। यू पहली, तीसरी और चौथी, मतलब तीन बार रिपीट हुआ है। कौन? यू। यू कितनी बार रिपीट हुआ? तो यू हुआ तीन बार रिपीट। तो यू से मेरा काम बन गया, यू तीन बार रिपीट हुआ और यू से मेरा काम बन गया, है ना। अब मैंने यहाँ पर भी देखा जो चीज तीन बार रिपीट हुई हो, पहली में भी, तीसरे में भी और चौथी में भी, तो कौन हो गई? जे ई हो गई। तो यानी कि मैं कह दूंगा सर you का कोड क्या हो गया, यू का कोड क्या हो गया आपका, यू का कोड हो गया जे ई। यू का कोड क्या हो गया आपका, जे ई हो गया, ठीक है। फिर यहां पर मैं दोबारा आया, फिर मैंने दोबारा में देखा यहां पर कोड था। अब मैंने कहा आर देखो रिपीट हो रहा है, तो आर बिल्कुल रिपीट हो रहा है। तो पहली और तीसरी लाइन में देखोगे तो मे हो गया, तो यानी कि यहां पर आर का कोड क्या हो गया, मे हो गया, ठीक है। फिर यहां पर देखो अगर मैं बात करूं एम यहां भी है और एम यहां भी है, तो इन दोनों लाइनों में अगर आप देखोगे तो के ई रिपीट हो गया, तो ए एम का कोड क्या हो गया, के ई हो गया। अब जो बचे, जैसे यहाँ पर हाउ बचा और यहाँ पर टे बचा, तो भाई सिंपल सी बात है, हाउ की क्या निकल गई, टे निकल गई। फिर यहाँ पर हु बचा और यहाँ पर रे बचा, तो हु का क्या हो गया, रे हो गया। हु का क्या हो गया, रे हो गया। और यहाँ पर नो बचा और यहाँ पर जी बचा, सो नो का क्या हो गया, जी हो गया। नो का क्या हो गया आपका, जी हो गया। अब एक बात समझो, बताए क्या, वो ये कि यार यहाँ पर सबसे बड़ी समस्या जो किसी ने देखी नहीं, जो अनसुलझी रह गई, वो आई और फाइन की, से और ने। तो अब यहाँ पर दो चीज बची, आई और फाइन बची और से और ने बचे। तो यहाँ पर ध्यान देना इस बात का, जो मैंने क्या कहा, मैंने कहा कि जो आई है ना उसका कोड या तो से ई होगा या फिर ने होगा। ऐसे ही जो फाइन है ना उसका कोड भी या तो एस ई होगा या फिर एन ई होगा।
तो मतलब यहाँ पर इसके कोड दोनों हो सकते हैं, ठीक है। तो बस यही चीज जो है वो आपके लिए इंपॉर्टेंट होती है। चलिए तो अब इससे संबंधित क्वेश्चन देखेंगे। हु का समझ नहीं आया सर, हु मतलब यहाँ पर अकेला बचा था, हु जो था वो यहाँ पर अकेला बचा था। मैं देखो एक बात बताओ, यू आप पहले निकाल चुके थे, यू का जे ई हो चुका था, आर आप पहले निकाल चुके थे तो आर का जो है वो आपका क्या हो चुका था, एम ई हो चुका था। तो अब यहाँ पर बचा कौन था, अब यहाँ पर बचा कौन था, अब यहाँ पर जो बचा था वो आपका हु बचा था। अब यहाँ जो बचा था आपका वो कौन बचा था, यहाँ पर हु बचा था, और यहाँ कौन बचा था, यहाँ रे बचा था। तो जो बचे वो आपस में एक दूसरे के कोड हो गए ना, जो बचे वो आपस में एक दूसरे के कोड हो गए। चलिए क्वेश्चन देखिए, पहला आपकी स्क्रीन पर बनाइए, संबंधित प्रश्न है, करिए। अब देखो यहाँ पर डू का कोड पूछ रहा है सर, किसका कोड पूछ रहा है, डू का, ठीक है। यहाँ पर हमसे पूछा किसका कोड क्या है, डू। अब डू देखो कहाँ है, डू आपका यहाँ पर है। अब यानी कि बाकी की चीजें मुझे हटानी पड़ेंगी जो भी है यहाँ पर, तभी मेरा काम बनेगा। जैसे अब मैं कॉमन ढूंढूँगा तो यहाँ पर भी लुक्ड कॉमन है और यहाँ पर भी लुक्ड कॉमन है, यहाँ पर भी इनटू कॉमन है और यहाँ पर भी इनटू कॉमन है। तो पहली और दूसरी लाइन में दो शब्द कॉमन है। तो पहली और दूसरी लाइन में देखो पी ओ कॉमन है और एच ओ कॉमन है। तो पहली और दूसरी लाइन में पी ओ और एच ओ जो है वो आपका कॉमन है, और तीसरी लाइन में भी आप देखो तो इनटू आपका और ज्यादा कॉमन मिल गया, तो एच ओ आपका कॉमन मिल गया, ठीक है। तो यहाँ पर इनटू और लुक्ड का कोड जो है वो फाइंड आउट हो गया, ठीक है, सही है। अब यहाँ पर क्या बोल रहा है, यहाँ पर क्या रहा है, आई का कोड चाहिए और यहाँ पर भी आई का कोड चाहिए। पहली और तीसरी लाइन में अगर आप देखोगे तो एम ओ आपका कॉमन है, तो यहाँ जो बचा वो डू का कोड हो गया, यहाँ डू बचा और यहाँ पर हर बचा। सो डू हर, डू का कोड क्या हो गया, हर हो गया। सो यहाँ पर आपका आंसर हो गया option A, that is A will be the right answer. Do का कोड क्या हो गया, हर हो गया, ठीक है। क्या सर ये सही में चाइनीज कोड है? भाई मैं कभी चाइना गया नहीं, ना मैंने कभी चाइनीज पढ़ी है ना, कहलाते हैं तो मैंने इसीलिए मैं भी कह दिया हूँ, ठीक है। सो ना मैं कभी चाइना गया ना मैंने कभी चाइनीज पढ़ी है, सो मैं कैसे बता सकता हूँ। तो फिलहाल यहाँ जो आंसर है आपका वो यही हो गया जो मैंने बताया। चलिए अगला क्वेश्चन है, नेक्स्ट है आपकी स्क्रीन पर, बताइए।
यहाँ पर कोड पूछ रहा है कि स्वीट के लिए कोड क्या होगा। कह रहा है गुलाब जामुन आर ग्रेट री, यहाँ पर क्या कह रहा है, तीन सौ छियासी मीन्स ईट ग्रेट फूड, तो रिफीट नहीं है ये, ईट है ये, ईट ग्रेट फूड है। हेलो सर, मैं क्लास में हूँ इसीलिए कॉल कट कर रहा हूँ आपका। बेटा मेरे पास कोई सिस्टम नहीं होता ना ब्लॉक करने का ना अनब्लॉक करने का, ना मैंने आज तक किसी को ब्लॉक किया ना मैं किसी को अनब्लॉक करा सकता हूँ। आप कॉलिंग टीम को कॉल कर लीजिए, ठीक है, क्योंकि मेरे पास कोई ऐसा सिस्टम नहीं है। अब यहाँ पर देखिए हमको कोड चाहिए किसके लिए, स्वीट के लिए। स्वीट यहाँ आ रहा है तो यहाँ देखो आर भी आ रहा है और यहाँ भी देखो आर आ रहा है। तो पहली और तीसरी लाइन में अगर हम देखें तो यहाँ पर आपका फाइव जो है वो कट हो गया, ठीक है। फिर यहाँ देखो उसके बाद यहाँ लड्डूज आ रहा है, यहाँ भी लड्डूज आ रहा है, तो दूसरी और तीसरी लाइन में देखो तो दो आपका चला गया, तो यहाँ पर चार बचा और यहाँ पर स्वीट बचा, तो स्वीट का कोड क्या हो गया, चार हो गया। स्वीट का कोड क्या हो गया, चार हो गया, ठीक है। अगला देखो नेक्स्ट बनाओ, अगला देखो नेक्स्ट है बनाओ। कह रहा है कि बताना यहाँ पर नाइस का कोड क्या होगा। कह रहा है सर नाइस का कोड क्या होगा, what will be the code for the nice. You are so nice, कहते हैं ना तुम बहुत ही नाइस हो, क्या मतलब होता है नाइस का। चलिए नाइस कहाँ पर है, यहाँ पर है। तो लव, मुझे love, L O V E love. अब यहाँ पर पहले में और तीसरे में दूसरे में देखोगे तो वन कॉमन मिल रहा है। फिर उसके बाद देखो बर्ड्स, मुझे पक्षियों से प्यार है, I love birds, ठीक है। सो यहाँ पर, यहाँ पर देखो कौन है कॉमन, नाइन, सो नाइन से नाइन चला गया, फिर आपका सिक्स बचा, और इधर कितना बचा, इधर आपका सिक्स बचा और इधर आपका नाइस बचा। तो six person are very nice, so option B इसका राइट आंसर हुआ, ठीक है। ऑप्शन बी जो है वो इसका राइट आंसर हुआ, ठीक। चलिए बहुत बढ़िया बेटा। वहाँ सपोर्ट वाला एक ऑप्शन आता है ई मित्रा वाला, ई मित्रा का हेल्प लो, ई मित्रा आपकी हेल्प कर देगा, ठीक है। ई मित्रा वाला जो ऑप्शन आता है ना वहां पर आप हेल्प ले सकते हो, ई मित्रा आपकी हेल्प कर देगा।
अब यहाँ पर क्या है, सीलिंग टाइल के लिए कोड क्या होगा बताओ। हाँ मैं तुमसे शायरी सुनाने की बात कही थी ना, सुना देता हूँ, बहुत प्यारी मोटिवेशनल शायरी है और अपने ऊपर लेकर के चलना कि मैं शून्य पे सवार हूं, मैं बेअदब खुमार हूं, अब मुश्किलों से क्या डरूं, मैं खुद कहर हजार हूं। या अब अपने ऊपर लेकर चलना कि मैं शून्य पे सवार हूं, मतलब मैं जीरो पे हूं, मेरे पास खोने के लिए कुछ नहीं है, है ना। मैं शून्य पे सवार हूं, मैं बेअदब खुमार हूं। अब जब मेरे पास खोने के लिए कुछ है ही नहीं तो मैं किस बात से डरूं, है ना। मैं क्यों ही अब टेंशन लूं किसी भी चीज की, अब तो मैं बेफिक्र होके मेहनत करूंगा कि मैं शून्य पे सवार हूं, मैं बेअदब खुमार हूं, अब मुश्किलों से क्या डरूं। अच्छा, मेरे पास खोने के लिए कुछ है नहीं और मैं मेहनत कर रहा हूं बिल्कुल जी जान से, तो अब मुश्किलों से मैं क्यों ही डरूंगा, है ना। कि मैं शून्य पे सवार हूं, मैं बेअदब खुमार हूं, अब मुश्किलों से क्या डरूं, मैं खुद कहर हजार हूं। और जब मैं मेहनत कर ही रहा हूं और किसी से डर मुझे है नहीं, तो अब मैं इस दुनिया पे कहर बनकर बरसूंगा। कहर बनकर बरसने का मतलब ये नहीं है कि किसी को मार पीटने लग जाओ, इसका मतलब है कि अब मैं पेपर निकाल के आऊंगा और इस दुनिया को दिखला दूंगा कि मैं क्या कर सकता था। तो यही मोटिवेशन के साथ आप लोग भी पढ़ा करो डेली। अब यहाँ पर सीलिंग फैन का कोड पूछ रहा है, सीलिंग टाइल। अब सीलिंग देखो यहाँ पर भी है, पर यहाँ पर फैन दिया है, फैन फैन फैन, जबरा फैन, तो फैन का कोड हो गया ये, यानी कि सीलिंग का कोड हो गया पी आई एक्स एन। अब देखो एक बात तो समझ में आ गई कि टाइल ऊपर कहीं भी दिया नहीं गया है, यहाँ पर दिया गया है, लेकिन यहाँ पर रूफ भी दिया गया है, है ना। तो टाइल का और रूफ का दोनों का ही ए आर टी एच और टी यू एस एल हो सकता है, मतलब टाइल का कोड जो है वो दोनों हो सकते हैं, ए आर टी एच भी हो सकता है और आ, और टी यू एस एल भी हो सकता है, लेकिन होगा वो जिसके साथ पी आई एक्स एन जुड़ जाए। अब यहाँ पर जी ओ आर भी जुड़ रहा है, कोई फायदा नहीं है, इसका भी कोई मतलब नहीं है, है ना। ये तो पी आई एक्स एन किसके साथ जुड़ा, इसके साथ, तो बी ऑप्शन हमारा आंसर हो गया। क्या हो गया, बी ऑप्शन जो है वो हमारा आंसर हो गया। चलो बहुत बढ़िया, अगला क्वेश्चन नेक्स्ट है बनाओ। अगला क्वेश्चन देखो नेक्स्ट है बनाओ। चलिए अगला क्वेश्चन है नेक्स्ट है बनाइए, अगले में क्या कह रहा है, कर दीजिए आंसर फटाफट से, बहुत ही शानदार तरीके से, बहुत ही लाजमी तरीके से, जल्दी जल्दी करिए आंसर को, फटाफट से बताइए। सो यहाँ पर क्वेश्चन में क्या रहा है कि दिस इज फिक्शनल के लिए कोड क्या होगा। इस देखो आप सब में मिल रहा है आपको, पहली दूसरी तीसरी लाइन में इज आपके पास है, तो पहली दूसरी तीसरी में देखोगे आप, आपको सी यू जेड मिल रहा है। तो गाइज इसका कोड हो गया सी यू जेड। अब यहाँ पर आप देखो फैक्ट है और यहाँ पर भी फैक्ट है, तो इन दोनों लाइन में अगर आप आर यू जेड हटा दोगे तो फैक्ट का कोड हो गया आर यू जेड, जो कि हमको नहीं चाहिए। सो दिस का कोड हो गया डी यू जेड, और फिक्शनल का कोड क्या हो गया, फिक्शनल का कोड हो गया जी यू जेड. तो D U Z, G U Z, C U Z, D U Z, C U Z, G U Z, तो ये तीनों ही मिल गए मुझे ऑप्शन डी में, है ना।
ये तीनों ही मिल गए मुझे ऑप्शन नंबर डी में। रोमन, इससे पिछला वाला समझ नहीं आया, कोई बात नहीं। उसमें क्या था कि देखो सील, उसमें क्या था कि हमें फैन का कोड तो मिल गया, मतलब हमें सीलिंग का कोड तो डायरेक्ट मिल गया कि सीलिंग का जो कोड है वो क्या था, पी I x N था, तो सीलिंग का कोड तो मिल गया, लेकिन टाइल का क्या हो रहा था, या तो ए आर टी एच या टी यू एस एल। अब यहाँ टी यू एस एल तो था लेकिन पी I x L नहीं था, इसलिए नहीं होगा। यहाँ पर तो दोनों ही नहीं थे, यहाँ पर ए आर टी एच तो था लेकिन पी I x N नहीं था, इसलिए ये भी नहीं होगा। सो पी I x N और ए आर टी एच ये दो एक साथ मिले ऑप्शन बी में, तो इसलिए टाइल का कोड हम ए आर टी एच मान करके आगे बढ़े। ठीक है, अब हिंदी कोड पर आधारित प्रश्न है, इसको समझाने से पहले मैं थोड़ा सा इसमें ना एक करेक्शन दूंगा, है ना, एक सेकंड रुक जाना, उसके बाद मैं इसको समझाऊंगा, उसके बाद मैं आपको ये कराऊंगा। ठीक है, एक सेकंड दे दो बस मुझे, अभी कोई किसी प्रकार का आंसर मत देना, नहीं तो दिक्कत होगी बाद में, फिर आपको ये लगेगा कि सर हमारे तो कॉन्सेप्ट हिले हुए हैं। देखो इस तरीके के क्वेश्चंस आपने आते हुए एग्जाम में देखे होंगे, है ना, बहुत बार, हर बार, हर जगह पूछा जाता है। सर ये डायरेक्ट नहीं होता, लिख के ही करना पड़ता है। हाँ बिल्कुल, लिख के तो करना पड़ेगा, बिना लिखे कैसे हो जाओगे। ठीक है, अब यहाँ देखो कह रहा है अगर आसमान को बादल कहा जाता है, बादल को तूफान कहा जाता है, तूफान को पानी कहा जाता है, पानी को बर्तन और बर्तन को मरुस्थल कहा जाता है, तो मरुस्थल को आसमान कहा जाता है, तब मछली कहाँ रहती है। ठीक है, इस तरह के क्वेश्चन आपको बहुत देखने के लिए जो है वो अक्सर मिलते हैं। लेकिन इन क्वेश्चंस की जो मैं खास बात बता रहा था आपको, वो ये बता रहा था, बात को आप ध्यान रखिएगा, ऑलवेज गांठ बांध लीजिएगा इस बात की, क्या कि यदि कभी भी क्वेश्चन में कॉल्ड या इज शब्द का उपयोग होता है, यानी कि कहा जाता है शब्द का उपयोग होता है, ठीक है, कहा जाता है शब्द का उपयोग होता है, तो आंसर जो है वो हमेशा नेक्स्ट वर्ड होगा। बस इस बात का ध्यान रखिएगा कि आंसर जो है वो क्या होगा, कि आंसर जो है वो हमेशा नेक्स्ट वर्ड होगा। क्या होगा, आंसर जो है वो अगला शब्द होगा, नेक्स्ट वर्ड होगा। लेकिन अगर कभी भी मीन्स शब्द का उपयोग हो रहा होगा, यानी कि वहां पर अर्थ शब्द का उपयोग हो रहा होगा, तो आंसर जो है वो आपका हमेशा, आंसर जो है वो हमेशा आपका लास्ट वर्ड यानी कि पिछला शब्द होगा। बस इतना बात याद रखिएगा, ठीक है। यहां पर बात इतना याद रखिएगा, अगर इज या कॉल्ड शब्द लग रहा है, यानी कि कहा जाता है, होता है, ऐसे शब्दों का उपयोग है, तो आंसर नेक्स्ट वर्ड है। लेकिन या ये मान लीजिए कोई भी शब्द आए, आपको नेक्स्ट वर्ड आंसर देना है, लेकिन केवल और केवल इसका ध्यान देना है कि अगर वहां पर मीन्स यानी कि अर्थ शब्द का उपयोग हुआ है तो आंसर जो है वो पिछला वाला होगा शब्द। कैसे, अभी क्वेश्चन करोगे तो समझ आ जाएगा।
जैसे यहाँ कहा गया if sky is called cloud, cloud is called storm, storm is called water, water is called vessel, vessel is called desert and desert is called sky, then where do fish live, है ना। कह रहा है कि आसमान को बादल कहा जाता है, बादल को तूफान, तूफान को पानी, पानी को बर्तन, बर्तन को मरुस्थल, मरुस्थल को आसमान। तो मछली कहाँ रहती है? मछली पानी में रहती है। कहते हैं ना मछली जल की रानी है, जीवन उसका पानी है, हाथ लगाओगे डर जाएगी और बाहर निकालोगे मर जाएगी। तो मछली कहाँ रहती है? मछली पानी में रहती है। तो कह रहा है पानी को सर बर्तन कहा जाता है, है ना। कह रहा है कि यहाँ पर वाटर इज कॉल्ड वेसल, कह रहा है water is called vessel. So यहाँ पर कह रहा है वाटर इज कॉल्ड वेसल, ये ऑप्शन वाटर है, ये ऑप्शन वेसल है, है ना, और ये आपका डेजर्ट है, ये आपका डेजर्ट है, और ये आपका जो है इसमें बादल को क्लाउड बोला है तो क्लाउड है, ठीक है। तो यहाँ पर आपका आंसर हो जाएगा कि वो पानी में रहती है लेकिन पानी को बर्तन कहा जा रहा है, तो हमारा आंसर होगा वेसल, ऑप्शन सी। क्या होगा? वेसल हो जाएगा, ऑप्शन सी जो है इसका आंसर बन जाएगा, ठीक है। Option C is the correct answer, बस क्लियर। अगला क्वेश्चन नेक्स्ट है, बताओ। अगला क्वेश्चन नेक्स्ट है, बताओ। आप आंसर करो, मैं इतने देर यहाँ पर हिंदी वाली जो ये एरर हुई है इसको मैं लिख देता हूँ। सो यहाँ पर मरकरी लिखा है, यहाँ पर वाइट लिखा है, और यहाँ पर डिटर्जेंट शब्द का उपयोग हुआ है, और यहाँ पर दही को क्या कह रहा है, ये कर्ड कह रहा होगा ना, कर्ड कह रहा है। सो यहाँ पर कर्ड शब्द का उपयोग हुआ है। बताइए, ये एमटीएस में आया था, सब में ही आता है यार, है ना, ये सब में ही आता है, हर एग्जाम में आता है, सिर्फ एमटीएस में ही नहीं, बहुत सारे एग्जाम्स में पूछता है ये तो यार। तो यहाँ पर क्वेश्चन देखो कह रहा है white is called bird, bird is called mercury, mercury is called curd, curd is called detergent and detergent is called white. Which of the following is used in thermometer? Thermometer में क्या इस्तेमाल किया जाता है? तो पारे का इस्तेमाल किया जाता है। पारे को क्या कह रहा है? पारे को कह रहा है दही, तो दही यानी कि कर्ड आपका आंसर होगा ऑप्शन डी। दही, दही यानी कि कर्ड आपका आंसर होगा ऑप्शन डी। अगला देखो नेक्स्ट है, कह रहा है ओट्स इज कॉल्ड दिस, यहाँ पर भी हिंदी नहीं है, पता नहीं क्या किया इन्होंने, फूल, फूल को क्या लिख रहा है, फ्लावर लिख रहा है, पत्थर को ये स्टोन लिख रहा है, गुब्बारे को ये बलून लिख रहा है, और खिलौने को ये टॉयज लिख रहा है, क्या लिख रहा है यहाँ पर, टॉयज ही लिख रहा है।
चलिए बताइए, फटाफट से आंसर करिए इसका। ये क्वेश्चन अब आपसे क्या कह रहे हैं, तो यहाँ पर कह रहा है कि दी गई, कह रहा है यदि जई को गाजर कहा जाता है, गाजर को बिप्लिप्स कहा जाता है, बिप्लिप्स को फूल कहा जाता है, फूल को पत्थर कहा जाता है, पत्थर को गुब्बारा कहा जाता है, गुब्बारे को खिलौना कहा जाता है, तो कलियाँ खिलकर बनती है फूल, है ना। Then birds are made by blooming, कलियाँ किसको खिलकर बनती है, फूल को खिलकर बनती है, तो फूल को क्या कहा जाता है, तो कलियाँ खिलकर बनती हैं फूल, यानी कि फूल को क्या कहा जाता है आप ये बता दीजिए। सो फूल को पत्थर कहा जाता है, है ना, कि पत्थर ना मारो किसको, आगे का तुम पूरा कर दो भाई मुखड़ा। चलिए अगला क्वेश्चन नेक्स्ट है, बताइए कि पत्थर ना मारो हमको, हम पढ़ रहे हैं, है ना। कह रहा है कि यहाँ पर एक निश्चित कोड भाषा में गुलाबी को सफेद कहा जाता है, सफेद को पीला कहा जाता है, पीले को लाल कहा जाता है, लाल को हरा कहा जाता है, हरे को काला कहा जाता है, काले को बैगनी कहा जाता है, बैगनी को नारंगी कहा जाता है। तो मानव रक्त, मानव रक्त होता है रेड कलर का, रेड को क्या कह रहे हो आप, रेड को ग्रीन कह रहे हो, तो हमारा आंसर हो जाएगा ग्रीन। इस क्वेश्चन का एक बहुत प्यारा सा वाक्य है, 2016 की ये बात है, मैं ऑफलाइन पढ़ा रहा था, एसएससी जेई के वो स्टूडेंट थे, किसके थे, एसएससी जेई वाले थे वो, है ना। तो एक दिन उनकी बायोलॉजी की मैडम ने मुझे बुलाया कि सर आपने इन्हें क्या बता दिया। मैंने कहा क्या हुआ मैम, तो बोलती हैं कि सर ये लोग खून का रंग हरा बता रहे हैं। मैंने कहा हरा रंग, तो मैंने उनसे पूछा, मैंने भाई मैंने तुमको खून का रंग हरा कब बताया था? तो बोले सर उस दिन आप ही ने तो क्लास में कहा था कि लाल को हरा कहा जाता है और इंसान का रंग जो है वो हरा होता है। मैंने कहा मैडम ये बताओ इनमें से शुरुआत किसने करी थी? जिसने शुरुआत करी थी ना उसको पटक पटक के पटक पटक के खोपड़ा तोड़ दो। कोडिंग डिकोडिंग को तुम बायोलॉजी में लेके जाओगे, बायोलॉजी में मत लेके जाना, सही है, इसको यहीं रखना, बायोलॉजी वाला अलग है। अब देखो अभी तक जब तक आपका ये कहा जाता है शब्द आ रहा था, कॉल्ड शब्द आ रहा था, आप आंसर दे रहे थे नेक्स्ट वर्ड, ठीक है, आप आंसर क्या दे रहे थे, नेक्स्ट वर्ड। जैसे ही अभी आपका मीन्स शब्द आ गया, यहाँ पर मीन्स दे रहा है यानी कि अर्थ दे रहा है, तो आपका आंसर हो जाएगा पिछला शब्द। जैसे क्वेश्चन में कहता है क्या कि in a certain code language sky means red, है ना, red means tomato, tomato means milk, milk means soil, soil means white. Where does plant grow in the given code language. तो प्लांट किसमें उगते हैं, देखो सो प्लांट उगते हैं किसमें, सॉइल में, है ना। अब हमें सॉइल का नेक्स्ट वर्ड आंसर नहीं देना, अगर धोखे से हम नेक्स्ट वर्ड आंसर देके आ गए तो गलत हो जाएगा, हमें जो है वो लास्ट वर्ड आंसर देना होगा, हमें जो है वो लास्ट वर्ड आंसर देना होगा सॉइल का। तो सॉइल से पिछला शब्द क्या है, मिल्क है, है ना, मिल्क मीन्स सॉइल है ना यहाँ पर।
दूध का अर्थ मृदा है ना, तो मृदा से पिछला शब्द दूध, तो हमारा आंसर होगा दूध यानी कि मिल्क। तब हमारा आंसर होगा दूध यानी कि मिल्क, ठीक है। चलिए बहुत बढ़िया। तुलनात्मक शब्द जो अभी आप ये वाले कोड पढ़ के आए थे वैसे ही करने हैं। कौन से वाले? ये वाले, ये वाले अभी पढ़े थे, दिस इज फैक्ट को इस, इस, इस तरीके से लिखा जाए, है ना। तो इसी तरीके का एक क्वेश्चन और आता है तुलनात्मक वाला, पहले आता था, अब तो फिलहाल नहीं आता है, लेकिन मैं कुछ छोड़ नहीं सकता। क्यों? क्योंकि यूपी कांस्टेबल में मैंने सिर्फ एक टॉपिक छोड़ा था, क्यूबॉइड। मैंने कहा क्यूबॉइड से क्वेश्चन नहीं आएगा, ठीक है। इस बार नालायकों ने क्यूबॉइड से भी क्वेश्चन दे दिया, तो अब हमें सब कुछ करना पड़ेगा। ऐसा क्यों सर? ऐसा देखो मैं सच बताऊं ना, इसका कोई लॉजिकल नहीं है। ये F equal to M A या equal to M C square, अब तुम कोई टेक्निकल चीज पूछते हो तो मैं बताता भी कि ये टेक्निकल होता है, इसमें कोई ना टेक्निकल रीजन नहीं है। ये बस ऐसा एग्जामिनर का मानना है कि अगर अर्थ शब्द देता है तो वो पिछला ले लेता है, है ना। और ये किताबों में भी ऐसा ही दिया गया है। क्यों दिया गया इसका कोई कारण नहीं है कहीं से कहीं तक। आरटीआई वारटीआई सब लगा के देख लिया एसएससी पे, एसएससी पे एक बार आरटीआई लगाई थी मैंने 2020 में, ठीक है। तब उन्होंने जवाब के रूप में ये दिया कि जी हम इसी पैटर्न को फॉलो करते हैं और यही पैटर्न सही माना जाएगा। अब ये लगा लो, अब क्या जवाब दोगे इन्हें, ठीक है, क्या ही कहें हम भी। अब यहां पर जैसे ये कोड दे दिए गए, इसका मतलब पता है क्या है? इसने कहा कि सर्बिया का कोड क्या होगा। अब सर्बिया का कोड निकालने के लिए मुझे एसबीआई का ढूंढना पड़ेगा, एस का कोड क्या है। यहां पर मुझे एक एक कोड ढूंढने पड़ेंगे कि एस का कोड क्या है, बी का कोड क्या है, आई का कोड क्या है, आर का कोड क्या है, ई का कोड क्या है, डी का कोड क्या है, फिर ए का कोड क्या है और एस का कोड क्या है, डी ऊपर आ ही चुका होगा और फिर आपका आई का कोड भी ऊपर आ चुका होगा, ठीक है। यहां पर इससे कोड ढूंढने होंगे हमें। अब इससे कोड ढूंढना कोई मुश्किल काम नहीं है, ढूंढो। जैसे यहां पर एस दिया है, है ना, और यहां पर भी एस दिया है, वही करना है जो आप यहां कर रहे थे, जो आप उसमें चाइनीज कोडिंग डिकोडिंग में कर रहे थे वही करना है, ठीक है। और यहां पर भी एस दिया है। अब देखो एस जो है वो पहली किस किस में, पहली, तीसरी और चौथी पंक्ति में दिया गया है। तो पहली, तीसरी और चौथी पंक्ति में कॉमन चीज ढूंढो। तो पहली, तीसरी और चौथी पंक्ति में जी ए कॉमन मिल रहा है, मिल रहा है या नहीं मिल रहा है? तो एस का कोड क्या हो सकता है, जी ए हो सकता है। यस और नो, हाँ या ना, जल्दी बताओ। ये क्वेश्चन 2016 से नहीं पूछा गया है, लेकिन फिर भी पढ़ना पड़ेगा क्योंकि मैंने आपको अभी बताया कि मेरे साथ दुर्घटना घटी अभी यूपी कांस्टेबल में। क्यूबॉइड वाला टॉपिक 2012 से नहीं पूछा गया था, 11 से, और उन्होंने 2024 में पूछ लिया। तो कोई भी चीज छोड़ नहीं सकता इसलिए मैं, ठीक है। तो यहाँ पर एस का कोड हो गया जी ए। फिर उसके बाद देखो यहाँ पर देखो पहली लाइन में आई है और इस लाइन में भी आई है, तो पहली और चौथी लाइन में देखो आर ई आपका कॉमन मिल रहा है, तो आई का कोड क्या हो गया आर ई, ऊपर बी बचा और इधर सा बचा, तो बी का क्या हो गया सा, सा रे गा मा पा, धा नी सा। अब यहाँ आ जाओ, दूसरी और तीसरी लाइन में देखो तो यहाँ पर डी आपको कॉमन मिल रहा है। तो दूसरी और तीसरी लाइन में देखो तो पा आपको कॉमन मिल रहा है, तो डी का कोड क्या हो गया? पा। फिर यहाँ देखो दूसरी और चौथी लाइन में आर आपको कॉमन मिल रहा है, दूसरी और चौथी लाइन में एम ए आपको कॉमन मिल रहा है, तो आर का कोड क्या हो गया? एम ए हो गया। अब यहाँ पर ई बचा, यहाँ पर कौन बचा? यहाँ ई बचा और यहाँ पर नी बचा, तो ई का कोड क्या हो गया? नी हो गया। यहाँ पर ए बचा और यहाँ पर दा बचा, तो ए का कोड क्या हो गया? दा हो गया। अच्छा एस का ऊपर निकाल ही चुके हो तो दोबारा से लिखने की जरूरत ही नहीं है, सही है। मैं तो इग्नोर कर दूँगी ऐसे क्वेश्चन को, तो बेटा इग्नोर करने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। देखो एक बार में समझ आ गया, इग्नोर तो तब करती ना जब तुम्हें समझ नहीं आता। ये क्वेश्चन कोई टफ थोड़ी ना है किरण, ओ किरण टफ नहीं है ये क्वेश्चन, बस ये है कि हम लोग पढ़ते नहीं थे, पढ़ाते नहीं थे क्योंकि काफी टाइम से पूछा नहीं गया था, लेकिन अब पूछ रहा है तो भाई करा दिया हमने भी, ठीक है। तो यहाँ पर बात समझ में आ गई आपको, ये चीज क्लियर हो गई, ये चीज आपको क्लियर हो गई कि यहाँ पर कोड वर्ड्स आपके ये बने। सर्बिया का कोड पूछा गया है कि सर्बिया का कोड क्या होगा, सर्बिया का कोड पूछा गया है, सर्बिया का कोड सर साढ़े सात बजे कॉल कर लीजिएगा। सर्बिया का कोड पूछा गया है तो एस का कोड आप निकाल चुके हो, एस का कोड क्या आ गया? जी ए आ गया, और ई का कोड क्या आ गया? ई का कोड आपका जो है वो आ गया एन आई आ गया। सो जी ए एन आई, यानी कि दो ऑप्शन आपके वैसे ही चले गए। फिर आर का कोड क्या आ गया? आर का कोड आ गया एम ए, तो एम ए आ गया, तो एम ए आ गया। फिर आपका बी, बी का कोड क्या आ गया? बी का आया था S A, so S A आ गया, यानी कि आंसर होगा ऑप्शन ए, बी खत्म कर दिया। बस सर दिमाग घुटनों में है, चलो बढ़िया है, तो घुटने का इस्तेमाल ज्यादा करो, फिर बदलवाने पड़ेंगे जल्दी, ठीक है। अब ये क्वेश्चन आपके हो जाएँगे, वही सेम वर्ड्स पर आधारित क्वेश्चन है, मतलब जो मैंने कोड बताए थे उन्हीं कोड्स के आधार पर बस आंसर देना है, ठीक है। अब आता है एक बहुत प्यारी सी कोडिंग डिकोडिंग, मेरी फेवरेट है, और आपको मैं पाँच मिनट का समय लूँगा इसको समझाने के लिए, बहुत ही ध्यान से समझेंगे इसको, ठीक है। पाँच मिनट का समय लूँगा इसको समझाने के लिए, बहुत ही ध्यान से समझेंगे इसको। क्वेश्चन पहले पूरा देख लीजिए, जो क्वेश्चन आएगा आपकी स्क्रीन पर ऐसा ही क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर जो है वो दिखाई देगा, ये पूरा क्वेश्चन आपको दिखाई देगा एज इट इज एग्जाम में, ठीक है। समझिएगा ध्यान से इसमें क्या-क्या चीजें आपको दी गई हैं, स्टार्टिंग से समझिएगा। कुछ देर के लिए कमेंट्स आपके बंद कर रहा हूँ, नहीं तो आप बकैती करते ही रहोगे, ठीक है। सबसे पहले आपको ऊपर एक टेबल देगा, ऐसी टेबल आपको दिख रही होगी। फिर इस टेबल के नीचे कुछ कंडीशंस दी गई होंगी, कुछ शर्तें दी गई होंगी, और शर्त देने के बाद यहाँ पर एक ये क्वेश्चन दिया गया होगा, है ना, और इस क्वेश्चन के बाद चार ऑप्शन दिए गए होंगे।
सबसे पहला काम हमारा क्या होगा? सबसे पहला काम होगा हमारा शर्तों को मतलब टेबल को देखना, देख करके इग्नोर कर देना, कर भी नहीं सकते हम कुछ। फिर जो हमारे पास क्वेश्चन दिया है, उसको अपनी कॉपी में लिख लेना। ये जो क्वेश्चन दिया है, हमारे पास जो कॉपी आएगी, हमारे पास जो शीट आएगी, उस शीट में लिख लेना। जैसे यहाँ पर क्वेश्चन में है percentage two at the rate hash और थ्री इसको अपनी कॉपी में लिख लेना और then question mark sorry three और देन क्वेश्चन मार्क इसको अपनी कॉपी में लिख लेना। नहीं क्वेश्चन मार्क नहीं है, वो थ्री तक ही है। क्वेश्चन मार्क अच्छा क्वेश्चन के अंदर है। ठीक है। सो इसको अपनी कॉपी में लिख लेना। अपनी कॉपी में लिखने के बाद अब शर्तों को पढ़ना। जैसे पहली शर्त दी हुई है कि if the first element is a symbol क्या first element is a symbol है? बिल्कुल है। And the last element is a number then the codes of these two and last element आपका नंबर है, बिल्कुल है। Then the codes of these two are to be interchanged कह रहा है, यदि पहला अवयव एक प्रतीक है, बिल्कुल है, और अंतिम अवयव एक संख्या है, बिल्कुल है तो इन दोनों के कूटों को आपस में बदल दिया जाए। कह रहा है if the first element is an odd number दूसरी कंडीशन क्या है? यदि पहला एलिमेंट ऑड नंबर हो, है क्या? नहीं है। तो मतलब दूसरी कंडीशन फॉलो नहीं कर रही है और पहली कंडीशन फॉलो कर रही है। अब जब पहली कंडीशन फॉलो कर रही है तो वो कह क्या रहा है पहली कंडीशन में कि जो इनके कोड है मतलब जैसे परसेंटेज का कोड तो है एम और तीन का कोड क्या है? तीन का कोड है एल तो इनको आपस में इंटरचेंज कर दो आर टू बी इंटरचेंज्ड है ना? इन दोनों के कूटों को आपस में बदल दो, यानी कि तीन का एल तो यहाँ लिख दो और परसेंटेज का एम यहाँ लिख दो। बाकी सब एज इट इज आ जाएगा। जैसे दो का पी है तो वो एज इट इज आ गया एट द रेट का ए है तो वो भी ऐसे आ गया हैश का डी है तो वो भी ऐसे आ गया। तो L P A D M L P A D M आपका आंसर हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन बी ये क्वेश्चन आते हैं आज के टाइम में, बहुत अच्छे से पूछता है, ठीक है। कोई बात नहीं, जो रिकॉर्डेड देखते हैं कोई दिक्कत नहीं, आप रिकॉर्डेड भी देख सकते हो क्लासेस को, कोई मना दी नहीं है है ना। चलिए अब ऐसे ही प्यारा सा क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर ये रहा, इसका आंसर आप बताओ क्या होगा। अच्छा, आप अब एक बात और ध्यान देना, अगर कोई भी कंडीशन फॉलो नहीं करेगी तो कोड डायरेक्ट हो जाएँगे। कोई भी कंडीशन अगर फॉलो नहीं करेगी तो क्या हो जाएँगे, कोड जो है वो डायरेक्ट हो जाएँगे। अगर कंडीशन फॉलो करेगी तो उसके हिसाब से लिखोगे, अगर कंडीशन फॉलो नहीं करेगी तो कोड क्या हो जाएँगे, डायरेक्ट हो जाएँगे, ठीक है, तब कोड डायरेक्ट हो जाएँगे। ओम नमः।
जैसे यहाँ क्वेश्चन में दिया गया है, सबसे पहला काम आप इसको अपनी कॉपी में लिख लेना, ठीक है। कॉपी में लिखते ही आप पहली कंडीशन पढ़ना, कह रहा है if the first unit in the even number group is an, है ना, and the last unit is a symbol, तो क्या ऐसा हो रहा है? यदि समूह में पहला यूनिट एक सम अंक है, क्या पहला यूनिट सम अंक है? नहीं, ये तो क्या है आपका प्रतीक है, यानी कि चिन्ह है, तो पहली कंडीशन फॉलो नहीं कर रही। कह रहा है if the first unit in the group is an odd number, क्या ये ऑड नंबर है? नहीं है। विषम संख्या है? नहीं है, तो ये भी नहीं कर रही। If the first and last, if both the first and last are symbols are in the group, तो ऐसा भी नहीं हो रहा है ना। यदि समूह में पहला और अंतिम दोनों प्रतीक है, तो ये प्रतीक नहीं है, ये भी चिन्ह वो अंक है, तो यानी कि ये भी फॉलो नहीं कर रही। तो इसमें तीनों ही कंडीशन फॉलो नहीं कर रही। सर इसको इग्नोर नहीं करना पड़ेगा बिल्कुल भी, क्यों करोगे इग्नोर प्रीति, जब हम करा रहे हैं तो। तीनों ही कंडीशन यहाँ पर फॉलो नहीं कर रही, नहीं कर रही तो डायरेक्ट आंसर हो गया। जैसे एट द रेट का आंसर क्या हो गया, एट द रेट का मतलब हो गया पी, तो एट द रेट का पी कर दो। नाइन का मतलब हो गया ई, तो नाइन का ई कर दो। और वन का मतलब हो गया एफ, तो वन का एफ कर दो। डॉलर का मतलब हो गया एच, तो डॉलर का एच कर दो। टू का मतलब हो गया जे, तो टू का जे कर दो। और सिक्स का मतलब हो गया आर, तो सिक्स का आर कर दो। क्या हो गया भैया, P E F H J R. So P E F H J R आपका आंसर हो गया ऑप्शन डी। ठीक है, आपका आंसर क्या बना, आपका आंसर बना सर ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन देखो, नेक्स्ट बनाओ। बहुत सिंपल है यार, इसमें कुछ करना थोड़ी ना है, शर्तों को पढ़ना है, शर्तों को कि गुरुजी हम तो अपनी शर्त पे जीते हैं, एग्जामिनर की शर्त है ना, हमारी माने जूती, सही बात है। ऐसी लग रहा होगा तुमको तो, लगने दो, उससे होता क्या। अब यहाँ देखो कह रहा है यदि, फिर वही कंडीशंस हैं, कोई अलग नहीं है, फिर पढ़ो उन्हीं को। कह रहा है यदि समूह में पहला यूनिट एक सम अंक है, क्या सम संख्या है ये? नहीं, खत्म। कह रहा है यदि समूह में पहला यूनिट एक विषम अंक है, अरे वाह विषम अंक मिल गया, और अंतिम यूनिट एक सम अंक है, अंतिम यूनिट क्या चाहिए? सम अंक, अंतिम यूनिट सम अंक है, नहीं है, खत्म। दोनों ही प्रतीक है, खत्म, कोई कंडीशन फॉलो नहीं, डायरेक्ट उतार दो। तीन का क्या हो गया के, आठ का क्या हो गया डी, सात का क्या हो गया एम, हैश का क्या हो गया, हैश का क्या हो गया, हैश का हो गया टी, फिर जीरो का क्या हो गया, ऊपर जीरो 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 नहीं है, ये कुछ और होगा है ना, इसको अभी मैं होल्ड कर रहा हूँ। नाइन का क्या हो गया, ई हो गया, नाइन का क्या हो गया ई, तो के से स्टार्ट लास्ट में ई, के D M T A, A को इसको ले रहा है कॉपीराइट को, तो ये जीरो नहीं है, ये जीरो नहीं है, जीरो नहीं है, जीरो नहीं है, ये कॉपीराइट है, जीरो नहीं है, जीरो नहीं है बिल्कुल भी, ये क्या है, ये कॉपीराइट है।
मिसप्रिंट है ये। ठीक है कॉपीराइट है। कॉपीराइट को क्या ले रहा है? कॉपीराइट को ले रहा है वो ए तो यहाँ ए ले लो। तो के एम के डी सॉरी तो यहाँ पर आंसर क्या हो गया? के डी एम तो के D M T A के कोई भी नहीं है, इनमें से कोई भी नहीं मिल रहा तो आंसर तो फ़िलहाल आपका इनमें से कोई नहीं होगा। कोई नहीं मिल रहा इसमें। टी ए के भी नहीं मिल रहा बेटा। लास्ट में ई है। नाइन का जो है ना वो ई है। तो लास्ट में के तो है ही नहीं तो कोई भी नहीं मिल रहा। तो इसमें कोई भी नहीं मिल रहा सर। सर सर सर, यहाँ पर के एम लिखा है, के के डी नहीं लिखा है। और यहाँ पर के डी लिखा है तो यहाँ एम नहीं लिखा है। फिर यहाँ पर दिक्कत हो जाएगी। कोई भी नहीं मिला। सर, कोई नहीं मिला। कोई भी नहीं मिला यार। क्यों परेशान हो इतना? चलो इस क्वेश्चन को देख लो एक और, बताओ। एसएससी का स्टूडेंट है आप में से कोई जो सिर्फ़ एसएससी मतलब एसएससी स्टाफ सिलेक्शन कमीशन वाले एग्ज़ाम देता है बीएसएससी नहीं बीआरएसएससी नहीं एसएससी जो सेंट्रल वाली एसएससी है। तो महापैक में से कोई होगा स्टूडेंट ऐसा कोई ना कोई तो। करना तो पड़ेगा बेटा, क्या करें? अब यहाँ देखो, पहला अंक क्या है? विषम है। तो यानी कि दूसरी वाली कंडीशन देखो फॉलो हो रही है। कह रहा है यदि समूह में पहला यूनिट जो है वो एक विषम अंक है और अंतिम यूनिट एक सम संख्या है और अंतिम यूनिट क्या है? सम संख्या है। कंडीशन फॉलो हो रही है। तो उनके कोड परस्पर बदले जाएँगे। मतलब क्या करना है? जैसे nine one two four lambda six लिखा है तो सिक्स का कोड क्या है? जैसे सिक्स का कोड है आर तो वो तो यहाँ आ जाएगा और नाइन का कोड है ई, तो वो यहाँ आ जाएगा। बाकी जो वन का एफ़ है वो ऐसी आएगा, है ना? वन का एफ़ है वो ऐसी आएगा और टू का जे है वो ऐसी आएगा और फोर का आई है वो ऐसी आएगा और लेमडा का लेमडा का गया भाई इसमें से? वो है वी है तो वी ऐसी आएगा। सो, अब यहाँ पर कौन हो गया? आर एफ़ कोई भी नहीं है। सो ऑप्शन नंबर ई बन रहा है इसका आंसर भी that is इनमें से कोई नहीं नन ऑफ़ दीज बहुत ही शानदार। चलिए सर ये क्वेश्चन आता है था मतलब ये क्वेश्चन ना एसएससी में तो आता है अभी भी एमटीएस वगैरह में आ जाता है स्टेनो में आ जाता है और कहीं नहीं आता। ठीक है तो अगर आप कोई और एग्ज़ाम कर भी रहे हैं तो इसको आप स्किप कर सकते हैं लेकिन क्योंकि सिलेबस में है तो हम पढ़ लेते हैं एक दो क्वेश्चन करने में हमारा कुछ जा नहीं रहा। समझ लेते हैं कि करते कैसे थे। बहुत सिंपल क्वेश्चन था कुछ भी नहीं था इसमें। मतलब इतना कहते हैं ना लॉलीपॉप क्वेश्चन है कि आँख बंद करके आप आंसर दे लेंगे। कैसे सर? देखो यहाँ पर क्वेश्चन में क्या देता है? यहाँ पर क्वेश्चन में दिया होता है कि दिए गए शब्द के लिए सही मैट्रिक्स का चयन करें। शब्द क्या है? रेट रेट सॉरी रेट नहीं रेट।
R A T E rate, ठीक है। हमें करना क्या होता है, जैसे यहाँ पर लिखा होता है थर्टीन, जैसे यहाँ पर लिखा होता है थर्टीन, तो इसका मतलब होता है कि थर्टीन में मतलब जो है ये तो हम रो देखेंगे पहली वाली, और दूसरे वाली संख्या का हम कॉलम देखेंगे, और दूसरी वाली संख्या का हम कॉलम देखेंगे, है ना। क्या देखेंगे, दूसरी वाली संख्या का हम कॉलम देखेंगे। पैंतालीस सेकंड तो क्वेश्चन पढ़ने में निकल जाएँगे, तो बेटा क्या करें, अगर एग्जाम में आएगा तो छोड़ क्या होगे कि सर पैंतालीस सेकंड क्वेश्चन पढ़ने में लग रहे थे इसलिए हम छोड़ दिए उसको। आता तो था सर हम पे, हम खाली भी बैठे, हम पे बीस मिनट बच रहे थे, लेकिन एक क्वेश्चन को पढ़ने के लिए पैंतालीस सेकंड का समय हम क्यों देते, इसलिए हमने उसे सर छोड़ दिया। पैंतालीस सेकंड बहुत होते हैं सर, उतने में हम बात कर लेते किसी से, इसलिए हमने उसे छोड़ दिया, है ना। ऐसे ही कर लेना। चलो, तो यहाँ पर क्या रहा, rate, R A T E rate. अब जैसे आर के आगे तेरह लिखा है तो इसका मतलब है कि फर्स्ट रो में आपको जाना है और थर्ड कॉलम में आपको जाना है। क्या ऐसा हो रहा है कि तेरह पर आर आ रहा है? क्या ऐसा हो रहा है कि तेरह पर जो है वो आर आ रहा है कि फर्स्ट रो में और थर्ड कॉलम में आर आ रहा है? बिल्कुल आ रहा है सर। फिर देखो बारह, बारह पर कह रहा है ए, अब बारह पर ए ढूंढो, मतलब फर्स्ट रो और सेकंड कॉलम, फर्स्ट रो और सेकंड कॉलम, देखो ए आ रहा है, बिल्कुल आ रहा है। अट्ठानवे पर टी, अब देखो नाइन्थ रो और एट्थ कॉलम, तो नाइन्थ रो और एट्थ कॉलम में टी मिल रहा है सर, मिल रहा है, तो अट्ठानवे पर टी भी मिल रहा है, बिल्कुल सही है। अट्ठानवे पर बिल्कुल टी मिल रहा है, बिल्कुल सही है, ये भी बात कतई जहर हो रही है। सड़सठ पर, सिक्सटी सेवन पर देखो ई दिख रहा है, सिक्सटी सेवन पर देखो ई दिखाई दे रहा है, सिक्सटी सेवन पर देखो ई दिखाई दे रहा है, तो ये रहा सिक्स्थ रो और सेवेंथ कॉलम, सिक्स्थ रो और सेवेंथ कॉलम में ई दिखाई दे रहा है। तो भैया इसमें जो है वो कोई और ऑप्शन चेक करना नहीं पड़ा, इसका जो आंसर है वो ऑप्शन ए हो गया। इसमें जो है वो कोई और ऑप्शन चेक करना नहीं पड़ा, इसका आंसर जो है वो ए ऑप्शन निकल गया। ये मैट्रिक्स है, ठीक है। अब मान लो ए ऑप्शन नहीं बनता तो हम बी चेक करते। जैसे इस क्वेश्चन में देखो, जिसको कम समझ में आया होगा वो दोबारा से ध्यान से देखना इस क्वेश्चन में। जैसे मैं कह रहा हूँ बहुत ही ध्यान से मेरे शब्दों को बहुत ही ध्यान से सुनो। जैसे यहाँ पर पोएट लिख दिया इसने, कह रहा है पोएट के लिए इनमें से कौन सी मैट्रिक्स फॉलो करेगी। अब जैसे पी के लिए ये दे रहा है 69, अब 69 का मतलब पता है क्या है कि सिक्स्थ तो रो देखो, अब रो आप जानते हो कौन सी होती है, ये क्या होती है, ये आपकी रो होती है, इनको क्या बोलते हैं हम, इनको रो बोलते हैं। और नाइन्थ क्या देखो, कॉलम देखो, नाइन्थ कॉलम देखो, तो चार रो तक तो यहाँ पर है और पाँच के आगे जो है वो अगला है, मतलब ये दो अलग-अलग मैट्रिक्स आपको दी गई हैं। अगर आप यहाँ पर ना इन्होंने बनाने वालों ने जुल्म ढा दिया। ये दो अलग अलग मैट्रिक्स हैं। ऊपर की मैट्रिक्स अलग है और सर नीचे की मैट्रिक्स जो है वो अलग है। इन्होंने एक साथ जोड़ दी, बनाने वालों ने जुल्म ढा दिया हम पे। तो ये दो अलग अलग मैट्रिक्स हैं, ठीक है। अब ऊपर वाली चीज़ को ऐसे जो आ रही है, इसको हम क्या बोलते हैं? इसको हम क्या बोलते हैं? इसको हम बोलते हैं कॉलम। इसको हम क्या बोलते हैं? कॉलम बोलते हैं। तो जैसे उसने कहा 69, 69 का मतलब हो गया सिक्स्थ रो और नाइन्थ कॉलम। ध्यान से समझो, जिसको नहीं आया था वो ध्यान से समझो, सिक्स्थ रो और नाइन्थ कॉलम, सिक्स्थ रो और नाइन्थ कॉलम, ठीक है। तो यहाँ पर देखो सिक्स्थ रो कहाँ पर है और नाइन्थ कॉलम कहाँ पर है। सिक्स्थ रो आपकी ये रही और नाइन्थ कॉलम आपका ये रहा। तो सिक्स्थ रो और नाइन्थ कॉलम में क्या हमें पी दिखाई दे रहा है? आप बोलोगे सर बिल्कुल दिखाई दे रहा है, तो यानी कि सिक्स नाइन पर पी हो रहा है। फिर आगे बढ़ो, उसके बाद क्या रहा है एट्टी एट। अब देखो एट्थ रो और एट्थ कॉलम, तो ये रहा एट्थ रो और ये रहा एट्थ कॉलम। क्या यहाँ पर ओ दिखाई दे रहा है? आप बोलोगे सर बिल्कुल दिखाई दे रहा है, तो यानी कि ये भी सही है। फिर उसके आगे आओ, 67 पर क्या रहा है, ई दिखाई दे रहा है, यानी कि सिक्स्थ रो और सेवेंथ कॉलम। तो भैया सिक्स्थ रो और सेवेंथ कॉलम में ई दिखाई दे रहा है, बिल्कुल दिखाई दे रहा है सर। 65 पर क्या रहा है, टी चाहिए। अब देखो सिक्स्थ रो और फिफ्थ कॉलम, तो ये रही सिक्स्थ रो और ये रहा फिफ्थ कॉलम, तो यहाँ पर भी टी दिखाई दे रहा है, बिल्कुल दे रहा है। तो आगे के ऑप्शंस को चेक करने की जरूरत ही नहीं पड़ी। ए ऑप्शन क्या हो गया हमारा आंसर हो गया, ठीक है। ए ऑप्शन क्या हो गया हमारा आंसर हो गया, बात हुई क्लियर, ठीक है। ए ऑप्शन क्या हो गया हमारा आंसर हो गया, बात हुई क्लियर, सही है। <laughs> अब आ गया समझ में कैसे हो रहा है। अब तो टफ नहीं है, बहुत इजी है यार ये, इसीलिए आना बंद हो गया अब। ये इतना इजी है कि अब आता ही नहीं एग्जाम में। सर जब पहले वाले में 69 मिल गया, बाकी में क्यों नहीं, नहीं मिला, तो हम फिर बाकी क्यों चेक कर रहे हैं? वो बेटा आप स्पीड में ऐसा करना चाहोगे तो कर सकते हो, क्योंकि मैं अभी बच्चों को सिखा रहा हूँ, तो मुझे सिखाते वक्त जो है वो करना पड़ेगा, ठीक है। अभी सिलेबस खत्म होने दो उत्कर्ष, उसके बाद बात करेंगे इसकी टाइम मैनेजमेंट वगैरह की, ठीक। टाइम मैनेज कैसे होगा ये बाद में बात होगी, अभी बात करने का समय नहीं है। अब देखो क्या रहा है एम ई एस टी, एक बार सिलेबस लगभग 90% हो जाए उसके बाद इन चीज़ों पर चर्चा करेंगे। अभी तो सिलेबस यार 20% भी नहीं हुआ, तुम कह रहे हो टाइम कैसे मैनेज करूं, पहले मैं पढ़ा तो लूँ तभी तो बताऊंगा मैनेज करोगे कैसे, इस क्वेश्चन को कैसी स्पीड से करना है, जब मैं प्रैक्टिस पढ़वाऊंगा तब पता चलेगा।
हाँ बिल्कुल, अब सीजीएल के क्वेश्चन एमटीएस में आने लगे हैं, तभी तो ये आते नहीं है अब। अब देखो एन कह रहा बत्तीस पे, यानी कि थर्ड रो सेकंड कॉलम बत्तीस पे एन मिल रहा है बिल्कुल, छप्पन पे E, fifth row six column पे ई मिल रहा है बिल्कुल, एस बीस पर, सो सेकंड रो और इस पर बीस पर एस मिल रहा है, एटी नाइन पर टी, एट्थ रो और नाइन्थ पर ई, यहाँ पर हो गई गड़बड़ क्योंकि यहाँ पर नहीं मिला, यहाँ पर नहीं मिला सो इसी में नहीं हुआ, यहाँ पर नहीं मिला तो इसलिए नहीं हुआ ऑप्शन ए, टी नहीं मिला हमें, यहाँ पर टी हमें नहीं मिला। फिर आप दूसरे पे आओ, दस पर एन, वन और जीरो पर एन मिल रहा है, बिल्कुल मिल रहा है। सिक्सटी फाइव पर ई, सिक्सटी फाइव पर ई नहीं मिला, क्या मिला, टी मिला, तो ये ऑप्शन भी गजब। अब देखो थर्टी टू पर एन मिल रहा है, वो तो ऊपर भी मिल रहा था। सेवेंटी सिक्स पर ई चेक कर लेते हैं, सेवेंटी सिक्स पर ई मिल रहा है क्या, नहीं मिल रहा, सो ये भी खत्म। आ जाओ ट्वेंटी वन पर एन, सो टू और वन एन मिल रहा है, बिल्कुल मिल रहा है, ठीक है। सिक्सटी सेवन पर E, six row seventh column E मिल रहा है, बिल्कुल मिल रहा है, ठीक है। फोर्टीन पर एस, तो फर्स्ट रो और फोर्थ कॉलम बिल्कुल एस मिल रहा है, बिल्कुल ठीक है। और फिफ्टी नाइन पर टी, सो फिफ्थ रो और नाइन्थ कॉलम पर आपको टी मिल रहा है, तो ये भी सही है। That means इसका जो आंसर है वो ऑप्शन डी है। तो इसलिए हम सारे चेक कर रहे थे क्योंकि जरूरी नहीं है कि हम केवल पहला लेटर चेक करके आंसर दे दें। अब जैसे कि इसमें देखा गया, आपको सारे ऑप्शन चेक करे गए, तब आंसर आपका डी ऑप्शन बन पाया। ठीक, चलिए बहुत बढ़िया, बहुत ही उम्दा, बहुत ही बेहतरीन, बहुत ही शानदार जिसको कहते हैं। सो कुछ दो क्वेश्चन है, ये मैं आपको होमवर्क के तौर पर दे रहा हूँ, पहला और दूसरा, ठीक है। इन दो क्वेश्चन को आप होमवर्क में तैयार करके मुझे इंस्टा टेली जहां मन करे वहां भेज देना, ठीक है। और इतना ही फिर रखेंगे, और जो कोडिंग डिकोडिंग है वो इतना ही है, ठीक है। कल का जो चैप्टर होगा वो आपका एनालॉगी से शुरू होगा, और जैसे आपकी क्लास सुबह में होती है ना वैसे ही होगी। तो कोडिंग डिकोडिंग में सारे टाइप मैंने आपको कवर कर दिए हैं, जितने टाइप हैं। भैया नोट्स बनाना आपका काम है, जिसने बनाए हो मुझे भेजना, मैं देखूंगा किसके प्यारे से नोट्स भी हैं, ठीक है। नोट्स ज़रूर बनाएं, ठीक है। जितने टाइप हैं वो सारे मैंने कवर कर दिए हैं, नोट्स भी आप आवश्यक तौर पर बनाएं, और बाकी जितना बेहतरीन कंटेंट हो सकता है मैंने आपको प्रोवाइड किया है। प्लेस वैल्यू ज़रूरी है याद करना, क्योंकि वरना एक बच्चा जैसे आज पूछ रहा था एक्स के अपोजिट सी कैसे होगा, तो वो ऐसे ही पूछता रहेगा, पूरा बैच खत्म हो जाएगा। तो प्लेस वैल्यू, अपोजिट वैल्यू, ये सब कुछ याद होना आपको बहुत आवश्यक है। इन सबको बहुत जो है वो ज़रूरी कर लीजिए, ठीक है। अगर टी चेक कर लें बेटा, कुछ भी मत चेक करो, अक्कड़ वक्कड़ बम्बे वो भी लगा सकते हो, ठीक है। अक्कड़ वक्कड़ बम्बे वो अस्सी नब्बे पूरे सौ, सौ में लगा तागा, चोर निकल के भागा भी लगा सकते हो। तो कल तो सुबह वही अपने टाइम पे होगी यार, साढ़े नौ बजे, ठीक है, फिक्र मत करो, कल वही सुबह साढ़े नौ बजे जो होती है वैसे ही होगी, ठीक है। चलिए तो कल सुबह साढ़े नौ बजे फिर होगी एक बार आप सभी से दोबारा मुलाकात। तब तक रखिएगा आप सभी लोग अपना ख्याल and take care guys, have a good day, ठीक है। कल मिलेंगे सुबह साढ़े नौ बजे। हाँ सिर्फ आज आज के लिए थी वो संडे में पाँच से सात, क्योंकि ये दो दिन का जो गैप हुआ था, मतलब गैप क्या, मैं छुट्टी पे जो था, मैंने कहा लाओ कवर कर देते हैं आज, ठीक है। चलिए तो बहुत बढ़िया सेशन रहा, कल मिलेंगे सुबह साढ़े नौ बजे। तब तक के लिए take care, have a good day and जय हिंद, जय भारत। अनिकेत, अनिकेत आना भाई।